मुंबई के सायन अलाके में हम मौजूद है और यहां पर तेज बरसात के चलते सडकों पर जल जमाब हो गया है मेरे पीछ अगर आप देखें तो यह सायन पुलिस सेशन के पास की मुख्य सडक है और यहां पर जबर्दस जल भराव देखने मिल रहा है सडकों पर लहरे उठ रही है क्योंकि बरसात मुंबई में लगातार जारी है और ऐसे में पानी को निकलने के लिए कोई रास्ता नहीं है जो सीवेच है वो पूरी तरह से ब्लॉक हो गया है और अगर आपकी नजर जाये तो आप देख पाएंगे कि उसके चलते ट्राफिक बह अगर आप देखें मैं एक तस्वीर आपको यह भी दिखाऊंगी कि यहां पर मैन होल है जहां से पानी निकलना है लेकिन अगर आप देखें यह पूरी तरह से भर चुका है यहां से पानी निकलने के लिए जगाने क्योंकि कच्छा इसके उपर पूरा पूरी तरह से चौक और पानी जो है बर्सात के चलते लगातार बढ़ता जा रहा है तो लोग कोशिश कर रहे हैं कि उ किनारे से फूट पाथ से होकर गुजरें लेकिन यहां कहीं पर भी मैन होल हो सकता है उसका खतरा बहुत बढ़ जाता है और बीमसी की तरफ से इस सरग के जो पंप है वो यहां पर लगाए जरूर गये हैं यहां लेकिन इसे भी पानी नहीं निकल पारा क्योंकि रास्ता ही नहीं बचा है और यहां लगातार कई सालों से पानी भड़ता है तो इस सरग के जो मेजरमेंट के बोड है वो यहां पर लगाए गये हैं ताकि पता चले कि कितना मिलिमीटर पा और मुंबई की सड़क फिलहाल इस स्थिती में है तो आप सोचिए कि आज तो यलो अलट दिया गया है और आने वाले तीन से चार घंटे तेज बड़सात हो सकती है तो मुंबई करो की जो स्थिती है वो बहुत जादा खराब होगी गनीमत है कि रविवार है लेकिन अगर ये बड़सात देर रात तक जारी रही तो कल लोकल ट्रेन से लेकर सड़क जो है मुंबई की वो पूरी तरह से तलाब में तबदील हो जाएगी और तस्वीर ये कि मुंबई करो को हपते के पहले दिन बहुत जादा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा तो तस्वीर लगात For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel, ABP Live Premium.